हेलो डियर स्टूडेंट्स, नवांकुर के डिजी लेसन्स में आप सभी का स्वागत है। आज हम कितना बड़ा कितना भारी के भाग दो को समझेंगे। किसी मापक बोतल में पाँच रुपए के छः सिक्के डालने पर तीस मिलीमीटर पानी ऊपर उठता है तो इन छः सिक्कों का आयतन तीस मिलीलीटर होगा। पानी से भरे हुए गिलास में दस रुपए का एक सिक्का डालने पर पानी का तल तीन सेंटीमीटर ऊपर उठ जाता है। दस रुपए के दो सिक्के डालने पर पानी का तल खाली स्थान सेंटीमीटर ऊपर उठेगा। तो एक सिक्का डालने पर पानी का तल तीन सेंटीमीटर ऊपर उठता है तो दस रुपए के दो सिक्के डालने पर पानी का तल छः सेंटीमीटर ऊपर उठेगा। पानी से भरे हुए ग्लास में पाँच रुपए का एक सिक्का डालने पर पानी का तल दो सेंटीमीटर ऊपर उठ जाता है। पाँच रुपए के दो सिक्के डालने पर पानी का तल खाली स्थान सेंटीमीटर ऊपर उठेगा। तो एक सिक्का डालने पर तल दो सेंटीमीटर ऊपर उठ जाता है तो दो सिक्के डालने पर पानी का तल चार सेंटीमीटर ऊपर उठेगा। एक माचिस की डिब्बी का आयतन 10 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन कितने सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा? तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन बराबर 10 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन बराबर 10 गुणा बारह, बारह का 10 में गुणा करने पर 120 आएगा। इस तरह 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन 120 सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा। अगला है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन 14 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 32 माचिस की डिब्बियों का आयतन कितने सेंटीमीटर घन के बराबर होगा? तो एक माचिस की डिब्बी का आयतन चौदह सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो बत्तीस माचिस की डिब्बियों का आयतन बराबर बत्तीस गुणा चौदह। चौदह का बत्तीस में गुणा करने के लिए हम चौदह को दस प्लस चार लिखेंगे और पहले हम बत्तीस में चार का गुणा करेंगे तो चार दूनी आठ और चार का दहाई के अंक तीन में गुणा करने पर चार तिया बारह। इस तरह बत्तीस का चार में गुणा करने पर एक सौ अट्ठाईस आएगा। अब हमें बत्तीस का गुणा दस में करना है तो बत्तीस का गुणा जब हम दस में करेंगे तो तीन सौ बीस आएगा। अब हमें एक सौ अट्ठाईस में तीन सौ बीस को जोड़ना है तो आठ में जब हम इकाई के अंक जीरो को जोड़ेंगे तो आठ आएगा, दहाई के अंक दो और दो को जोड़ने पर चार आएगा और सैकड़े के अंक एक और तीन को जोड़ने पर चार आएगा। इस तरह बत्तीस माचिस की डिब्बियों का आयतन 448 सेंटीमीटर घन के बराबर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन 12 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन कितने सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा? तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन बराबर 12 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन बराबर 12 गुणा बारह, बारह का जब हम 12 में गुणा करेंगे तो 144 आएगा। इस तरह 12 माचिस की डिब्बियों का आयतन 144 सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन 10 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 15 माचिस की डिब्बियों का आयतन कितने सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा? तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक माचिस की डिब्बी का आयतन बराबर 10 सेंटीमीटर घनों के बराबर है तो 15 माचिस की डिब्बियों का आयतन बराबर 10 गुणा पंद्रह, तो 15 का 10 में गुणा करने पर 15 धाम के 150। इस तरह 15 माचिस की डिब्बियों का आयतन 150 सेंटीमीटर घनों के बराबर होगा।
अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है, दस रुपये के सिक्के का वजन बारह दशमलव पाँच ग्राम है तो ऐसे ही एक हज़ार सिक्कों का वजन ज्ञात कीजिए। तो दस रुपये के एक सिक्के का वजन हमें दिया हुआ है और एक हज़ार सिक्कों का वजन हमें पता करना है। तो जब भी हमें एक का दे के ज़्यादा के बारे में पूछते हैं तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए हम गुणा करते हैं। तो दस रुपये के एक सिक्के का वजन बराबर बारह दशमलव पाँच ग्राम। तो एक हज़ार सिक्कों का वजन बराबर एक हज़ार गुणा बारह दशमलव पाँच। अब बारह दशमलव पाँच का एक हज़ार में गुणा अगर हम करें तो एक, दो, पाँच, ज़ीरो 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 ये उत्तर आएगा। लेकिन क्वेश्चन में बारह दशमलव पाँच में एक अंक बाद दशमलव लगा हुआ है, इसलिए हम एक ज़ीरो के बाद दशमलव लगाएँगे तो हमारा उत्तर बारह हज़ार पाँच सौ ग्राम आएगा। मतलब दस रुपये के एक हज़ार सिक्कों का वजन बारह हज़ार पाँच सौ ग्राम होगा।